आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है, भागफल विधि का प्रयोग किए बिना बताइए कि निम्नलिखित में कौन सी परिमेय संख्याओं का दशमलव निरूपण सांत है। और यहाँ पर देखिए हमें तीन प्रश्न दिए गए, पहला, दूसरा, तीसरा। पहले प्रश्न में हमें संख्या क्या दी गई है, पाँच बटा बत्तीस। दूसरे प्रश्न में संख्या क्या दी गई है, तीन बटा तीन सौ बीस। और तीसरे प्रश्न में सात बटा चौबीस। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं तीनों। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हम किन संख्याओं को सांत दशमलव रूप में लिख सकते हैं। तो देखिए जिन संख्याओं के हर को हम इस रूप में लिख सकते हैं, किस रूप में, दो की घात m इंटू पाँच की घात n, इस रूप में लिख सकते हैं। उन संख्याओं को हम क्या कर सकते हैं, सांत दशमलव रूप में लिख सकते हैं। तो चलिए अब क्या करते हैं, हमारा पहले प्रश्न में संख्या क्या दी गई है, पाँच बटा बत्तीस। तो यहाँ पर देखिए दी गई संख्या का हर क्या आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा बत्तीस। तो बत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात पाँच इंटू पाँच की घात शून्य। पाँच की घात शून्य क्या होता है, एक, और दो की घात पाँच क्या होता है, बत्तीस। तो देखिए हमने इस रूप में लिख लिया। तो दी गई संख्या के हर को हमने दो की घात m गुणे पाँच की घात n के रूप में लिख लिया। इसका क्या मतलब हुआ, इसका यह मतलब हुआ कि दी गई संख्या को हम सांत दशमलव के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, अब क्या करेंगे, अब अपने दूसरे प्रश्न को हल करेंगे। दूसरे प्रश्न में हमें संख्या क्या दी गई है, तीन बटा तीन सौ बीस। तो यहाँ पर देखिए दूसरे प्रश्न में हमें संख्या क्या दी गई, तीन बटा तीन सौ बीस। तो इस संख्या का हर क्या हुआ, हर हमारे पास आ गया तीन सौ बीस। तो तीन सौ बीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात छः गुणे पाँच की घात एक। तो देखिए यहाँ पर दी गई संख्या के हर को हमने किस रूप में लिख लिया, दो की घात m गुणे पाँच की घात n। तो इसका क्या मतलब हुआ कि दूसरे प्रश्न में जो हमें संख्या दी गई है तीन बटा बीस, इस संख्या को हम क्या कर सकते हैं, सात दशमलव के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तीन बटा तीन सौ बीस को सांत दशमलव रूप में व्यक्त कर सकते हैं, सांत दशमलव रूप में व्यक्त कर सकते हैं। क्या करते हैं, चलिए अब अपने तीसरे प्रश्न को हल करते हैं। तीसरा प्रश्न में हमें संख्या क्या दी गई, सात बटा चौबीस। तो इसको लिख लेते हैं यहाँ पर। देखिए तीसरे प्रश्न में संख्या क्या दी गई है, सात बटा चौबीस। तो देखिए दी गई संख्या का हर क्या हमारे पास आ गया, हर आ गया हमारे पास चौबीस।
और चौबीस को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर? चौबीस को हम लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं दो की घात तीन इंटू गुणे पाँच तीन की घात एक, इस रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो हमें संख्या दी गई है, दी गई संख्या को हम यहाँ पर दो की घात m इंटू पाँच की घात n के रूप में नहीं लिख सकते हैं। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमें तीसरे प्रश्न में संख्या दी गई है, इसको हम सांत दशमलव रूप में नहीं व्यक्त कर सकते। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? सात बटा चौबीस को सांत दशमलव रूप में व्यक्त नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पर हमने तीनों प्रश्नों को अपने हल कर लिया है। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।